हरितालिका तीज व्रत की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को विवाहित महिलाएँ और अविवाहित लड़कियाँ भी हरितालिका तीज का व्रत रखती हैं। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए, मनचाहा वर पाने के लिए माँ गौरी और भगवान शिव की पूजा आराधना किए जाते हैं। हालाँकि ये व्रत बहुत कठिन है क्योंकि निर्जल व्रत रखना होता है और महिलाएँ यह व्रत रखती हैं। क्योंकि अगर आप व्रत रख रहे हैं तो कुछ ऐसे नियम हो जिनका पालन आपको ज़रूर करना चाहिए, वरना हो सकता है आपका व्रत का कोई फल आपको ना मिले, निष्फल हो जाए। तो इन नियमों में नियम में शामिल है, सबसे पहला नियम है, अगर आप व्रत रख रही हैं तो यह व्रत आपको हर वर्ष रखना होगा। अगर किसी कारणवश आप व्रत नहीं रख पा रही हैं तो आप उद्यापन करने के बाद फल खा सकती हैं। इस दिन आपको जल भी ग्रहण नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। और अगले दिन पारण करने के बाद ही आपको अन्न और जल ग्रहण करना है। इस दिन विवाहित महिलाओं के साथ कुंवारी लड़कियाँ भी इस व्रत को रखती हैं। माता पार्वती और शिव जी दोनों की संयुक्त पूजा इस दिन किए जाना चाहिए, यानी एक ही माला आप दोनों को पहनाइएगा। पूजा के समय माँ पार्वती को सुहाग की सामग्री जरूर अर्पित करें। सोलह श्रृंगार होता है ना, आपको जो भी सफरे आप सब कुछ अर्पित कीजिएगा। और शिव जी को पीला वस्त्र या फिर जनेऊ आप अर्पित कर सकते हैं, अच्छा होगा आप पीले वस्त्र अर्पित करें। पूजा के बाद ये जो सुहाग की सामग्री आपने माँ पार्वती को अर्पित किया है, आप किसी मंदिर में पुरोहित जी को या फिर किसी भी सुहागिन महिला को दान दे सकती हैं। व्रत करने के बाद सास के चरण स्पर्श करें या फिर आपसे जो भी सुहागिन महिलाएँ बड़ी हैं उनका चरण स्पर्श करें, लेकिन सास के साथ ये नियम लागू नहीं होता। सास कैसी भी है उनका चरण स्पर्श जरूर करना चाहिए क्योंकि उनके बेटे के लिए ही आप व्रत रख रही हैं। इस दिन रात में नहीं सोना चाहिए, रात में जागरण करना है और पूरी रात घी का दिया जलते रहेगा शिव जी पार्वती जी के सामने, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। पूजा करने के बाद हरितालिका तीज की कथा जरूर सुनिए। अगले दिन जब आप व्रत के अगले दिन नहाने के बाद माता पार्वती को नए सिंदूर की पुड़िया से उन्हें सिंदूर लगाएं या फिर आपने जो पहले दिन यूज किया है वो लगाएं। और फिर आपके अगर इधर सत्तू से पारना होता है तो सत्तू का पेड़ा बनाकर अर्पित करें या फिर हलवा बनाकर भोग अर्पित करें। इसके बाद पारण के साथ आप अपना व्रत संपूर्ण करें।
तो ये है नियम हरितालिका तीज व्रत का। इन नियमों का पालन करने से आपका व्रत पूर्ण होता है। हरितालिका तीज के दिन निर्जला व्रत रखा जाता है, यानी इस दिन फल और जल कुछ भी आप ग्रहण नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप प्रेग्नेंट हैं, बीमार हैं तो फलाहार कर सकते हैं। अगर हरितालिका तीज व्रत शुरू करते हैं तो बीच में नहीं छोड़ना है और ध्यान रखें कि जिस घर में सूतक लगा हो वहाँ भी हरितालिका तीज का व्रत जरूर किया जाता है। हालांकि आप पूजा मंदिर में जाकर ही कर सकते हैं। हरितालिका तीज का व्रत करते समय ध्यान ये रखना है कि इस व्रत में सोना नहीं है आपको। दिन में तो भूल कर भी ना सोएं, संभव हो तो रात में भी जगे। जागरण रखकर भगवान शिव माँ पार्वती की आराधना करें, भजन कीर्तन करें तो अति उत्तम है। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।